जैसे कि आचार्य ने अपनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए एक स्कूल की स्थापना की है। इसमें बहुत जगह से इटली इत्यादि से काफ़ी लोग आए हैं, वियतनाम से भी काफ़ी संख्या में लोग पधारे हैं और ख़ास करके स्पॉन्सर लोग आए हुए हैं। और मैंने सोचा कि इनके लिए धर्म प्रवचन दूँ और इनका जो धर्म उपदेश देने का विषय है वो मार्ग के तीन पक्ष प्रमुख विषय हैं और उसके साथ उसके जो विहार या स्कूल और जो बहुत सारे बच्चे हैं उनके माँ-बाप भी आए हुए हैं। जो बच्चे यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं तो उनके लिए हिंदी में सुनने के लिए व्यवस्था दूसरे हॉल में की गई है। और अगर देखा जाए तो प्रमुख रूप से इस प्रवचन के आप लोग शिष्य हैं, तो कुछ लोग पहली बार भारत तिब्बत से आए हुए हैं। जब भी मैं उपदेश करता हूँ तो मैं ऐसा कहता हूँ कि धर्म की आवश्यकता है कि नहीं, उसकी ज़रूरत है कि नहीं, और भगवान बुद्ध का जो धर्म है वो किस प्रकार से है, उसका एक परिचय मैं देता हूँ। बौद्ध धर्म जो है 21वीं शताब्दी से एक संबंध है इसका, और वास्तव में और बौद्ध धर्म किस प्रकार से है इसका परिचय देना, और ख़ासकर हम लोगों को जानना चाहिए कि जो भगवान बुद्ध का दर्शन है इस 21वीं शताब्दी में बहुत सारे विकास तो हो रहे हैं, चाहे आर्थिक तौर पर देखें या बाहरी तौर पर देखें या एक दूसरे से संपर्क बनाने के बारे में हो, तो इस तरह से काफ़ी विकास हुआ है। तो ऐसा लग रहा है कि हमारा जीवन बहुत ही आसान बना है, एक दूसरे से संपर्क बनना हो, इधर उधर जाना हो तो सब काफ़ी आसान हो गया है। और ख़ास करके लोग अर्थव्यवस्था के पीछे पड़े हैं। और अगर हम इससे पूर्व की पीढ़ी को देखें तो अगर भौतिक विकास आने से शांति आती तो पहले से ही स्थापित होती, लेकिन अभी तक दुनिया में शांति नहीं है। हालांकि बहुत ज़्यादा भौतिक विकास हुआ है, फिर भी उसकी जो व्यवस्थाएं, तो जितने भी बाहरी चीज़ों का विकास हुआ है उससे बहुत सारे लोगों को लाभ नहीं हुआ है। उससे देखा जाए तो बहुत सारे लोगों को नुकसान हुआ है। तो पिछले 20 वर्षों के दौरान भी देखें तो कई घटनाएं घटी हैं। और जहाँ तक हिंसा की बात कही जाए तो केवल शारीरिक रूप से हिंसा की बात नहीं है, हमारे मन के द्वारा भी बुरे लोगों के बारे में सोचना या अपना जो मन है वो क्लेशित होना, उसके द्वारा भी हम अकुशल कर्म करते हैं। दूसरों को गाली देना, नीचा दिखाना। तो समाज में भी अगर देखें तो गरीब और अमीर का जो बहुत बड़ा अंतर है, तो ये अंतर भी इसी वजह से आया कि सिर्फ और सिर्फ हम लोग जो भौतिक विकास के बारे में सोचते रहे हैं और अपने मानसिक विकास करने के लिए और हमको किस प्रकार से अच्छा व्यक्ति बनना चाहिए तो उसके बारे में विचार नहीं किया है। एक दूसरे की हत्या करना, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाना, इस तरह की घटनाएं होती आई हैं। और एक प्रकार से ऐसा भी हुआ है कि लोग मेरा धर्म उसका धर्म, ऐसी भी बातें हो आई हैं।
और जो धर्म को नहीं मानते हैं तो कुछ लोग उनकी हत्या भी कर देते हैं और एक प्रकार का दबाव उन पर देते हैं। तो इस प्रकार की घटनाएँ भी घटित हुई हैं। और अगर वास्तव में धर्म है तो उसकी आवश्यकता प्रेम और करुणा के बारे में व्याख्या की जाती है। हम किस प्रकार से अच्छे व्यक्ति बने उसके बारे में व्याख्या की जाती है या एक प्रकार का संदेश देते हैं। तो आजकल के बर्मा में भी देखें तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा बौद्ध लोग हैं और एक प्रकार से कट्टर बौद्ध अनुयायी होने की वजह से मुस्लिम लोगों की हत्याएँ करना और मुस्लिमों में भी अगर देखें तो सिया और सुन्नी संप्रदाय के लोग एक दूसरे की हत्या करना, तो ये चीज़ें काफ़ी दुखद हैं। तो हमें यही विचार करना चाहिए कि किस प्रकार से शांति की स्थापना हो सके, किस प्रकार से लोग समृद्धि में रह सकें। और सारे के सारे धर्म यही बताते हैं कि किस प्रकार से लोगों को सद्भावना से रहना चाहिए। और अगर देखें कि इस समय हम यहाँ बैठे हैं और दूसरी जगह कई बच्चे भूखमरी से मर रहे हैं, ना तो उनके पास कपड़े हैं, ना रहने के लिए घर है और वो भूख प्यास से मर रहे हैं, तो इनके बारे में विचार करना चाहिए। और अगर दूसरों के बारे में चिंतन करेंगे तो इस प्रकार की भूखमरी शायद पैदा नहीं होगी। तो ज़्यादातर हम दूसरे के बारे में कभी सोचते नहीं हैं और अपने बारे में भी सोचते रहते हैं। हम बहुत ज़्यादा स्वार्थी हो गए हैं, इस वजह से ये समस्याएं हैं। और दुनिया में जितनी भी समस्याएं हैं वो हमारे स्वार्थी और लालचपन की वजह से हैं। तो जैसे कि जन्म के साथ साथ दुख उत्पन्न होते हैं, लेकिन उन दुखों में भी काफ़ी जो दुख हैं उन्हें हम देख सकते हैं, उनका अनुभव कर सकते हैं और हम अपने आप में चिंतन करें कि हम ठीक हैं तो फिर सोचते हैं कि यही ठीक है। तो इस प्रकार जब अपने बारे में ही सोचते रहेंगे और बाहर के लोगों के बारे में विचार नहीं करेंगे तो फिर वो ठीक नहीं होता है। तो हम लोगों को थोड़ा विचार करना चाहिए। तो इन बातों का अगर ध्यान दें तो हम सभी लोग मनुष्य होने के नाते और बहुत सारी जो समस्याएं हैं वो मनुष्य के द्वारा बनाई गई हैं। तो अगर देखा जाए तो ये बस भौतिक विकास से ही इनको नष्ट किया जा सकता है, तो ये संभव नहीं है। हमें इनके बारे में चिंतन करना चाहिए, जितना हो कि इस प्रकार के लोगों में प्रेम, करुणा, मैत्री लोगों में बांटें और किस प्रकार से प्रेम पूर्वक रहा जा सके, तो इन सब के बारे में चिंतन करना चाहिए। हम सब लोग प्रार्थना करते हैं कि सब जो जीवधारी लोग हैं उन्हें सुख मिले, उन्हें दुख ना मिले। तो जब हम इस प्रकार की प्रार्थनाएं करते हैं तो उसके लिए हमें कुछ करने की आवश्यकता होती है और केवल जैसा कि बाहरी भौतिक विकास है तो उसके बारे में चिंतन करते रहें और इस भौतिक विकास से जो मुश्किलें हैं, समस्याएं हैं, वो नष्ट नहीं हुई हैं, तो इसके बारे में निश्चित चिंतन करना चाहिए। हम एक दूसरे के प्रति कैसे प्रेम, करुणा और मैत्री का विचार रखें और परहित के बारे में चिंतन करना चाहिए कि कैसे दूसरों के दुखों के बारे में भी हमें सोच विचार करना चाहिए। और अगर इस प्रकार से चिंतन करेंगे तो लाभ होगा। और ख़ास करके हमें अपना एक अच्छा मन बनाना चाहिए और ये व्यवस्थाएं अपने मन को प्रशिक्षित करने से ही हो सकती हैं।
ऐसा नहीं है कि आप दवा खा लें और आपका मन ठीक हो जाए, तो ऐसा नहीं है। उसके लिए आपको प्रयास करने की आवश्यकता है, मेहनत करने की ज़रूरत होती है। और जितने भी धर्म हैं उनके अपने अपने सिद्धांत होते हैं, उनकी व्यवस्थाएं होती हैं, लेकिन उनके मूल संदेश के बारे में देखें तो प्रेम, शांति, करुणा, संतोष, तो ये सब सभी धर्मों में व्याप्त हैं। तो अभी इक्कीसवीं शताब्दी में रह कर के हम लोगों को धर्मों में अंतर पैदा ना करके सभी के साथ सद्भाव और मित्रता बनाने की आवश्यकता होती है। जब धर्म की बात करते हैं तो उसके मार्ग और कर्म के बारे में जब अच्छी तरीके से जानेंगे तो बेहतर होता है। ज़्यादातर समस्याएं मेरा धर्म उसका धर्म एक दूसरे के प्रति बुरे विचार रखते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो धर्म का अर्थ है कि एक प्रकार से परिवर्तन करने की आवश्यकता होती है। तो अपने मन को, अपने चित्त को, जिसमें भी आप श्रद्धा रख रहे हो, किसी भी धर्म को मानने वाले हो, और उसमें जो भी आपको प्रेम, मैत्री और करुणा के संदेश दिए गए हों तो उनको कैसे आप अपने अभ्यास में लाएं। तो अगर इस प्रकार से करेंगे तो निश्चित रूप से लाभ हो सकता है। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो धर्म को नहीं मानते हैं। इस दुनिया में सात अरब के आसपास लोग हैं, उनमें से एक अरब के आसपास ऐसे भी लोग हैं जो किसी भी धर्म को नहीं मानते हैं। तो ऐसे भी देखने को मिलता है कि धर्म को मानने वाले लोग भी गलत कामों में फंसे होते हैं और धर्म को मानते हुए भी उसका ठीक से पालन नहीं करते हैं। तो इससे क्या फ़ायदा है? धार्मिक व्यक्ति होने से भी आपको क्या लाभ हुआ? मूल रूप से अगर धर्म की व्याख्या देखें तो धर्म का अर्थ देखें तो वो दूसरों का हित करना, दूसरों को लाभ देना, इस प्रकार के संदेश दिए जाते हैं और ये धर्म के मूल संदेश होते हैं। तो जैसे कि आप देख लीजिए बर्मा के बौद्ध लोग, वो कहते हैं कि मैं बौद्ध हूँ, वही बहुत सारे क्रिश्चियन भी हैं, मुस्लिम भी हैं, सब अपने को धार्मिक कहते हैं, लेकिन ज़्यादातर हत्याएं करना, अपने धर्म को श्रेष्ठ दिखाना, इस प्रकार से जो कार्य करते हैं, तो इस प्रकार से अगर धर्म का पालन करते हैं तो आप अच्छे धार्मिक नहीं होंगे। वहीं अगर आप धार्मिक हो तो मन से एक उत्साह पैदा होना चाहिए, श्रद्धापूर्वक धर्म को मानना चाहिए। तो जो धर्म को नहीं मानते हैं तो उनको तो कुछ नहीं सह सकते हैं, लेकिन जो धर्म को मानते हैं तो उन लोगों को विचार करना चाहिए कि धर्म का संदेश है प्रेम, करुणा, वो समाज के लिए कैसे लाभदायक हो सकता है। और।